एक बार की बात है, ऊंचे पहाड़ों के बीच बसे हरे भरे जंगल में बेंजामिन नाम का एक कोमल और दयालु भालू रहता था। वह अपनी बुद्धिमत्ता, करुणा और उन सभी प्राणियों के प्रति प्रेम के लिए जाने जाते थे जो जंगल को अपना घर कहते थे। एक सुनहरी सुबह जब बेंजामिन वह जंगल में टहल रहा था, उसने मदद के लिए एक चीख सुनी। जिज्ञासा ने उसका मार्गदर्शन किया। उसने ध्वनि का पीछा किया और एक शिकारी के जाल में फंसे एक छोटे खरगोश की खोज की। खरगोश डर से कांपने लगा। उसके नन्हे नन्हे पंजे जाल की कठोर पकड़ में फंस गए। बेंजामिन भयभीत खरगोश के पास देखभाल के साथ पहुंचे। उसके बड़े पंजे कोमल थे, क्योंकि उसने उसे जाल से मुक्त करने की कोशिश की। हालांकि उसने कितनी भी कोशिश की, खरगोश फंस गया और अकेले बेंजामिन की ताकत उसे मुक्त करने के लिए पर्याप्त नहीं थी। खरगोश की परेशानी देखकर बेंजामिन ने अपने विकल्पों पर विचार किया। उसने अपने साथी वनवासियों से सहायता लेने का फैसला किया, ये विश्वास करते हुए कि वे मिलकर खरगोश की जान बचा सकते हैं। वह जल्दी से पास के मधुमक्खी के छत्ते की ओर भागा और मधुमक्खियों को स्थिति के बारे में बताया, जो मदद के लिए तैयार हो गईं। दृढ़ संकल्प और टीम वर्क के साथ मधुमक्खियां फंसे हुए खरगोश की ओर एक साथ उड़ गईं। अपने छोटे लेकिन शक्तिशाली डंक का उपयोग करते हुए उन्होंने तेजी से रस्सियों को काट दिया, जिससे खरगोश मुक्त हो गया। बहुत खुश होकर खरगोश ने बेंजामिन और मधुमक्खियों को उनकी दयालुता के निस्वार्थ कार्य के लिए धन्यवाद दिया। जंगल के जीवों ने बचाव का जश्न मनाया और जल्द ही बेंजामिन की उदारता की खबर पूरे देश में फैल गई। दूर दूर से जानवर उनसे सीखने आते थे, कठिन समय में मार्गदर्शन और ज्ञान की तलाश करते थे। बेंजामिन एकता का प्रतीक बन गया, जिसने सभी को दिखा दिया कि चाहे वह कितना भी बड़ा या छोटा क्यों न हो, जब वे एक सामान्य कारण के लिए एक साथ काम करते हैं तो वे अंतर ला सकते हैं। उनकी निस्वार्थता और करुणा ने दूसरों को मदद के लिए हाथ बढ़ाने और पूरे जंगल में दया फैलाने के लिए प्रेरित किया। उस दिन से जंगल के जानवर एकता की ताकत और एक दूसरे की मदद करने के महत्व को समझ गए। बेंजामिन की कहानी ने एक निरंतर अनुस्मारक के रूप में कार्य किया कि सच्ची ताकत न केवल किसी की व्यक्तिगत क्षमताओं में, बल्कि एक दूसरे को एकजुट करने और समर्थन करने की क्षमता में भी निहित है। और इसलिए बेंजामिन भालू ने अपनी बुद्धि और दयालुता को साझा करना जारी रखा, जिससे जंगल एक सामंजस्यपूर्ण स्थान बन गया, जहां आने वाली पीढ़ियों के लिए प्यार, करुणा और टीम वर्क फलता फूलता रहा।